आपको ले चलते हैं अपने किचन में बनने वाले है लड़। पड़ आपो पिशन के लड़ु और बेसन में 25 ऊईहाँ , और बेसन में मिश्री यूज इसने की है क्योंकि डावेटिव पेशन्ट होते हैं उसमें यह लड़ू को खा सकते हैं और मिस्टरी से कोई मतलब डावेटिज जो होती है वह नहीं बढ़ती है यह अच्छी होती है इसमें ड्राइफुड है आधा यह बादाम लिया है काजु लिया है चिरॉंजी लिया है आप चाहे अगर और भी मेवा यूज कर सकते हैं तो आप कर सकते हो ठीके लगबग 25 लडू के लिए यह कॉल्टियम तयार कर रहे हैं ठीके और इसमें पढ़ता है तो इसका टेस्ट कैसा होगा और कैसे बनेंगे तो चले शुरू करते हैं रेसिपी के लेकिन इससे पहले आपको क्या करना होगी जो ड्राइफुड है इसको आपको हलका हलका घी में 2-3 मिनट के लिए भूना होता है जिसे थोड़े सी क्रिस्पी हो जाएंगे टेस्ट इसका बढ़ जाएगा तो चले शुरू करते हैं इनको भूना यह हमने कडाई गरम करने रखे और इसमें डाला है लगत एक चमची घी बस जादा ने डालना है इसमें ड्राइफूट डालके बस ड्राइफूट को उसमें हलका सा भून लेंगे उसके बाद उसको मिक्सी में डालक ग्रेंड कर लेंगे जो मेवा है वो पूरी तरह से पौर्डर फॉर्म नहीं करना है उसको हलका सा अद डाला करके ही रखना है जो भी लड्डू में जब उसको खाते है तो एक अच्छा सा टेस्ट आता है तो आपको बिल्कुल वैसे पिषना आपको दिखा देंगे आपको इसको झूरा कर लेंगे इसके बास जाबंगा गया कर लेंगे तो आपको दुमध्य का विर्म नहीं कर लेंगे यह जीए का लगवा Palmer में दून कर ताया यह दो से तीन मिनित तक भूल लिये हैं और यह काफी अच्छे कलग के होगे अब हम प्लेम को बंद कर देंगे ठीक है और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे ठंडा होने के बाद इसको उसे ग्रेंदर में डालकर हलका सा अधगाना करती पीस लेंगे ताकि यह लड़ू म प्रणा है यह पचीस लड़ों के लिए कॉंटृती हम तयार गया है इसमें आपको लगभ़क और जादा डाला ज़िए और ब्राउन ब्राउन करे विनेंगे और बेसन जो लड़ों के इसकारना होता है वो दंदर दरावाला होता है आप दुकान पर जाएंगे आप दिकान अब गी में इसको हल्का हल्का भुणना है और जब पूरी तरह से ब्राउन हो जाएगा इसके बाद आधा किलो बेसेगे लगवाग इसमें 25 से 27 लडो तयार हो जाएगे आप इसे एक अफ्टे तक रख सकते हैं और वो भी रूम कांपे चलिए आप इसे प्रिजर्ब में नही और यह प्लेम पर भूंता रहेगा जब बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा भूंका और इसमें अच्छी से कुस्पू आने लगेगी उसके बाद आप फ्लेम कॉफ करेंगे अभी आप इसको लगवाज को दस मिनिट आपको भूनना है यह दो कि आपको भूनते रहना है देख तक कि बहुत अच्छी से भूनना जाए अब इदो काम इसमें सेगंड टायम कर रहे है इसको फिर से मैसे चलाएंगे आप गी काउन्ट इच बीच बढ़ाते रहें जब तक कि बहुत अच्छी से यह जो इंगी जाते हैं इसमें बें आपको बिल्कुल ऐसी चलाते रहना है बिल्कुल लूज करके अच्छे से भंजाएं, सॉफ्ट करके ताकि लड़ू बढ़ने में आसाली हो, आपको घीज में एड करते रहना है, ठीक है? मिक्सी में कर देरें मिक्सी में है, यह मिक्सी में कर डेले मिक्सी में डाल दिया हैं अग्रे बिल्कुल आपको यह पिस लेंगे ताके लड़ो में आराम के लड़ो बांदे जा सकता है। यह देखिए छो प्रेशन कि यहाई जो है है एक द्रदरी करके पीस लेंगे। आपको भी बिल्कुल ऐसी पीसने है ताकि लड्डू में डालने से टेस्ट और भी जादा बढ़ जाए ठीक है यह देखे हैं हमने फ्लेम पे कणाई गरम करने रखी है आप इसमें थोड़ा सा घीडा है लगबग एक से दो चमजी घीडालना है आपको बस ज्यादा देखे है अब खाल गाना है और यह लटू में डालने के लड्डू में पेस्ट रहे है और यह बेनिफित भी जाद है डालने के लिए जाए ता पछलका सा भूल लेंगे- अगर आपको इसको डालना है तो आप डाल सकते हैं वर्ला यह तोटली ऑप्शनल है हम इसको इसमें एड्ट क अब इसको भी हम कीस लेंगे ठंडा होने के बाद और पॉडर फॉम तयार कर लेंगे आराम से लड्डू का जो आटा है विशन उसमें एड़ करतेंगे इसको पैयार करेंगे इस तरीके से पाने डाल के फिलेंगे उपकर और इसमें जो लड्डू में अहलका सा करारापन आता है इसी के वज़िक से आता है जो चिनी को या पाडर फॉम कर गए है इस तरीके से गरम किया जाता है आपको भी बिल्कुल ऐसे गरम करती है यह तो जो बेशन बना देंगे और उसका टेस्ट करेंगे तो आपको इस तरीके से दरम करना है और उस चास्नी को आपको इस बेशन में एड़ करना है तो वो करारा बेश्ट आएगा यह देखिए पूरी चास्नी वह उबल गई है आप इसमें अलका साम घीर डालेंगे आपको पिल्कुल इसी करेंगे से उबाल लेना है जब इसमें अच्छे से बबल से तयार हो जाए वह बलकर तब घीर करेंगे एक से दो जब्सक्राइब करारा तना जाता है और अब क्लें को बंद कर देंगे इसको अलका सा ठंडा होने के वाद इसे वेशन में एड़ कर देंगे यह देखिए अब गौन जो है जो हमने भून ले थी इसको भी हम पीस लेंगे पार्डर फॉर्म में जब तक हमने सारे मेवा पीसे और मिस्री को पार्डर फॉर्म किया तब तक इसको भूनते भूनते देखो यह टाइम भी हो गया तेखिए यह बून गया है और इसमें बहुत अच्छी खुश्वाने लगी बेशन के दो कितने प्यारे ने बेसन तएयर हो गया है जोजोरी इतकर पानी दाइना है और उसको अंची से चलाना है यह बूर ने जब पूरे तरह से जून जाता है तो इसमें पानी के हलकी हलकी से सिच्टी लवाते है और इसको इस तरह के से रेडी कर किए आश्यू है कि आशन हें आशाम है जहां जब पूरी तरह से बंध हो जाएंगे जाम को आफ कर देंगे आशिया विए और बेसन पूरे तरह से तयार हो गया है बिल्कुल ब्राउन हो जाए और बहुत अच्छी पुश्बू आने लगे तो समझ जाना है कि बेसन भूंग गया है और हलका सा रैड हो जाए अगर आपको इसमें कलर डालना होता है कलर डालने का बन करें कि आपको लगे चलो भी यहों स्मूदळी के सबस्ता बैस nå तरी तरिकल के लियो करें है根ज दर दराशन के अंद्रे को जालने ताकि लड्डु है वह बहुत जाए क्रिसादा मत्रार पूर्टौन ताकि बीचन अब आपसे बिलilläकर पेसन only डालें लगंगे 200 ग्राम एघव的 300 g पौडर आपको एड करना है और रिख गरम इसमें गरम में ही डाल देंगे ताकि मिलाने पासाली हो जाए विल्पवडर से काफी अच्छा टेस्ट हो जाएगा और आपको बिल्कुल अच्छे से इसको मिक्स करना है यह देखिए मम्य अभी लगी पड़ी है इसको मिक्स करन गोडिना मिल्क पाउडर के टाइए मिल्क पाउडर तर् – और आशिक के साझाई, exactement प्रेमी गुध है तो दमठी है तो बहुत माईं कंसे विश्रूं अब शुळके कंट डाउर कश साइनी . अब इसमें थोड़ा सा घी और डालेंगे अधिक है आपको भी जितना घी इसमें डालते रहना है जितना मन करें आप उतना एड़ कर सकते हैं इसको उतना ही अच्छा टैक्सर तैयार हो जाएगा घी इसमें बढ़ा सकते हैं वह टेस्ट में भी बहुत अच्छा था और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है यह देखिए कितने अच्छे से नेवा मिल्क पॉडर और जो जो इन गिडिनिस में डालें वह सारे अच को एंचा त्यूर्ड तैयार किया था चास्नी के रूप में अच्छा को डालें वह जो गौन तीजा से है भी वहें अच्छी में अच्छा होती है अ मेवच ब Cell बच यदे डूत है तो वह हेल्थ के लिए अच्छे होती है और टेश्ट तो और भी ज्यादा बढ़ जाता है यह देखो आपको तुछ कर लेना है यह देखिए यह जो चास में तयार हुए थी करारे करारे जी उसको इसमें डाल देंगे और उसको भी इसमें लास्ट में मिक्स कर लेंगे ठीक ह और आपको इस तर्हिए से लड्टू बनाने आप लड्डू का कोई वी साथ साइज भी वना को सकते हैं आप बीडियम में बनाने या पुट बहुत बड़े साइज में बनाने आपके अपने इच्छा है, ठीक है यह देखी हॅ एन लड़ो कैसे रेडी हो रहे है सुंदर लग रहे हैं बहुत ही जादा budget और बहुत ही जया迦ा test ही दित रहे है जैसी बन जाएंगे बस हम दो श्रूर होने वाले है लेका शरू होने से पहले आप पता क्या इसी आप पहले भोग लगाना मंदिर में, क्योंकि भोग लगाने के बाद इनका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठिक है ना? मैंने लट्टू बना लिये हैं, और मैं अपने काना जी को भोग लगाँगे, आप भी लगाना कितने सुन्दर लुक लग रहा है इनका, बहुत ही प्यारा लुक लग रहा है, जैसी बन जाएंगे, बोग लगाने के बाद, बस सिधा हमारे पेट में जाने वाले हैं, तुकि आप इनको देखके रुका भी नहीं जा रहा हैं, आप भी प्लीस बनाना और आपको ये कैसे आप इस रेसिपी को अपने घर में बनाए, ये लड़ू बहुत ज्यादा हेल्थी है, और इसमें जो इंग्रिविंट पड़े हुए है, वह बहुत ज्यादा टेस्टी है, और हाईजीमिक है, आप भी घर में इस तरीके से मिठाई बना सकते हैं, और ये वेसिन के लड़ू को पड़े मज़े से खाईए, अपने घर में बनाईए, ठीक है, अब मिलते हैं आपको अगली रेसिपी में, राधे राधे